असलाम अलेकुम वाइस अमेद करता हम अब सब हैड़े से होंगे तो आज हम आपको सिंपल सूर की कनिक्स आएंगे तो सबसे पहले हम लेंद का नशान गाएंगे और लेंद है हमारी 38 इच अब पास गेर के साथ नशान गा रहेंगे हमारा है साड़े जोदा इंच साड़े जोदा इंच अब आफ इंच दबाव रखेंगे इसके बाद हमारा जो डॉन शॉल्डर होगा हम साड़े साथ इंच इसके बाद शॉल्डर हम हम आफ सेंच हाएंगे इसके बाद चेस्ट हमारी है साड़े जोदी सेंच इसका हम हाफ करेंगे तो सबस्दा सेंच आएगा इसके बाद हमारी जो साड़े है वो है साड़े तेरा इंच और हमारी जो कमर आएगी वो पंदरा इंच पर आएगी कमर हमारी साठे आठार इंच है उसका हम हाफ करेंगे तो सबस्दा सबस्दा नौ इंच आएगी हिपस हमारी म्हारी तैस इच है उसको हम अबाद करेंगे तो साड़े गया इंच आएगे और गेर भी हमारा 23 आचा है उसका हाउ साइड यह रहा है जाए उसके बाद स्केर के साथ हम निशान लगाएंगे गेर का निशान हीप सा मिलाएंगे उसके बाद हम फिटिंग का निशान लगाएंगे उसके बाद हम कंदे का अशान लगाएंगे कंदा नमारा साथ है निशान लगाएंगे तो यह हम अशान पर कटिंग करेंगे यह बाद हम इसे कटिंग करेंगे और बाद को हम एक इंट बाहार कर कटिंग करेंगे तर यह बाद है अवाएंगे लगाएंगे लगाएंगे पर आपी तो के अवाएंगे पर बाद करेंगे पर बाद बाद करेंगे यह उपके बहाँ जी बाइद हम बाजू कटिंग करेंगे तो बाजू के लेंद हमारी 18 इंच है तो यह हम हम साठे 18 इंच रखेंगे तो यह हम साठे 8 इंच रखेंगे और हमारी जो बाजू की आगे से बलाई है वह साठे 5 इंच है अखेंगे अग्ग में और हमने शारмен की पारी इंच है वे गारे यह कूनगे यह हम पार्सादे की उस्टर्वाड़ का लेंगे यह मैंसा अग्सा अध्यार अगर यहां कोट से रपने गए गाए यहीं बना बढका है युदा है महार पाजर कटिंग बाग चो की फिर मारा शर्वार का डाइवांस बीस है तो अब मां इसमें से शिलवार कटिंग करेंगे सादी शिलवार है हमारी सब से परियन 28 इंच रिफ़ी रंक आ लेंगे उसके बार लेंथ पर-देश हमारी है वहता 37 इंच 37 इंच पर निशान दुझाएंगे अब मारा जो झीएव ऊह है उन्नी सिल्च इसके बार जो हमारा आसन है वह है 15 इंच तो हम 18 इंच रखेंगे क्योंकि एड़ाई से इंच हमारा नेफे का दबाव जाएगा इसके बाद इदर साथे होगे से प्रेंच दो गाएंगे इसके बार जो हमारे शेलवार अपंचा है वह है 7 इंच कैमारे जो नेफ्र का वहाग थाद प्रेंच मिला यह बनाएगे अब इसे कटिंग करेंगे ते वाइस हमानी सादी शल्वार कटिंग हो चुकी अब दो चुकी शल्वार करेंगे